हम बात कर रहे हैं ITC की लास्ट ट्रेडिंग देखी बात करें तो एक परसंट के उपपर की गिरावाट के साथ इस टॉक ने क्लोजिंग दिखाई है गिरावाट आई थी स्टॉक में देख सकते हैं अल्मूस 530 के लेवल से रिजेक्शन लिया एक जम पाया जम के साथ अगर अगर अच्छा मोमेंटम देखने के लिए मिलता लेकिन रिजेक्शन के साथ गिरावाट आई उस वक्त हमने डिस्कस किया था इस सपोर्ट को नीचे की और 500 और 594 का लेवल मेजर सपोर्ट के तोर पर डिस्कस किये थे लेकिन ब्रेक्डाउन करता नजर आ रहा है लगातार सेलिंग हम देख सकते हैं 510 से जब रिजेक्शन लिया आई तो इसके बाद लगातार गिरावाट स्टॉक में हमको देखने के लिए मिर रहे ह पर इसके यहां से लगातार गिरावाट डिका सकता है दिका रहा हैँ और गिरावाट इसमें देखने के लिए भी मिल सकते हैं अब नीचे की और सपोर्ट कहां बनेगा वहाँ से इसको आम थोड़ा सा अनलाइस करने की कोशिश करते हैं तो चाट पैटरन को अगर हम देखे तो जब इस टॉक में अप ट्रेंटा जंप आया था अलमस कहां तक का 505 का वहां से रिजेक्शन लिया था तो 480 के लेवल पर सपोर्ट बना था 480 के लेवल पर सपोर्ट लिया था उसके बात लगातार तेजी के साथ 530 तक के तारगेट डिखाये थे यहने सपोर्ट कहां था हमने देख लिया 480 के लेवल पर हमने देखा था सपोर्ट लेते हुए तो अब आप यहां से देख सकते हैं नीचे गिरावट आती है तो इमिडियेट सपोर्ट का काम करेगा 485 और इस गिरावट के साथ मेजर सपोर्ट 480 और इसके खेल के पलटने के चांस जो है 480-482 इसी के आसपास से बनेंगे ITC 480-482 के आसपास से इसका खेल पलट सकता है यहां से अगेन फिर रीकवरी दिखाता नजर आ सकता है तो यहां से अब इस टॉप में रीकवरी आती है जहां क्लोजिंग दे गए तो इसी सीच पेशन में आगर रीकवरी आती है तो इस रीकवरी के साथ 500 टक का जम दिखा सकता है और जब तक 500 के लेवल को ब्रेक ओट करके इसके उपर सस्टेन नहीं होता तब तक कनफॉर्मेशन नहीं होगा आप ट्रेंड का और यहां से लगाता राप साइट का रीकवरी का तो इंतिसार करेंगे फिर अगर यहीं से ब्रेक करता है तो 500 का लेवल ब्रेक ओट करके इसके उपर सस्टेन होने का अगर 480 तक की गिरावाट आती है तो यहां एक अच्छा फिर मोका बनेंगा अखिरकार यह IT से है दोस्तों इसका फंडामेंटल यह आप जानते हो कैसी है जब भी गिरावाट आएगी उस उस गिरावाट पेस में मोका बनेंगा एक अच्छा मोका बनेंगा यह आच्छे रिटन्स दे सकता है आने वाले दिनों में लांग टर्म के लिए काफी अच्छा साबीत हो सकता है क्योंकि फंडामेंटली बहुत स्ट्रॉंग है तो 500 इमीडियेट टार्गेट है अगर इस लेवल को ब्रेक आउट कर गया तो निक्स तार्ग जो रेजिस्टन्स फेज करेगा 510 के लेवल पर और इसको ब्रेक आउट करके मेजर रेजिस्टन्स फेज करने वाला है 520 के पास 520 का लेवल जब अप्ट्रेंड में तब भी उसी लेवल पर इस टॉक ने दो दफार इसको फेज करता नजर आया था तो 520 इसका मेजर रेजिस्टन्स रहेगा 520 के ब्रेक आउट के बाद अब साइट में फिर अच्छा मुमेंटम दिखा सकता है वीडियो एजुकेशन परपस के लिए हम कोई बाइसे लिया फोल्ड की सला नहीं दे रहे है अगर आप डिमेट अकॉंट ओपन करना जाते हो तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से कर सकते हो